हलो दोस्तों, क्या आपको पता है हमारे देश के तीन नाम कैसे हुए? तो चलिए जानते हैं हमारे देश के तीन नाम कैसे हुए भारत भारत का नाम पौरानिक राजा भारत से लिया गया है इनका समराज कसमीर से कनिया कुमारी तप फैला हुआ था हिंदुस्तान वैपार के लिए जब इरानी भारत आये तब भारत को सिंदु नाम से जाना जाता था लेकिन इरानियों को सिंदु सब्त उचारन करने में तकलीप होती वो सिंदु को हिंदु कहने लगें कुछ समय बाद ही हिंद हिंदुस्तान में परिवर्तन हो गया और देश का नाम हिंदुस्तान पढ़ा इंडिया सिंदु नदी को इंडस के नाम से भी जाना जाता है सिंदु भाटी की सभियता रोम की सभियता की तरह ही परसीद थी और पूरे देश में फैली हुई थी इंडस वैली के कारण ही देश का नाम इंडिया पड़ा इंडिया का नाम विश्व इस्तर पर अंग्रेज सासन के दौराद 60 से अधिक परसीद हुआ है जो आज भी परसीद है दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगिये तो हमारे वीडियो को लाइक करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन बेल बटन को प्रेज करना ना भूले